लेकिन भारती जंता पाटी को ये पता था, उनको पता था कि रावज आवन्यू कोर्ट से जमानत मिल गई है, उनको पता था कि सुप्रीम कोर्ट से भी जमानत मिल जाएगी, इसी लिए उन्होंने एक और शड्यंत्र रचा और सुप्रीम कोर्ट में जिस दिन अर्विंद जिलिवाल जी को गिरफतार करवा दिया, कि अपना घमन खतम करिये, अपना आंकार खतम करिये, और बाकी पार्टियों के खिलाफ, लोगतंत्र के खिलाफ, शड्यंत्र रच्णा बंद करिये. राउज आवन्यू के स्पेशल एडी कोर्ट ने जमान अब दी, आज देश के सबसे उच्चतम न्यायाले देश के सुप्रीम कोर्ट ने अर्विंद केजरिवाल जी को जमान अब दी, चाहे वो राउज आवन्यू कोर्ट का फैसला हो, या आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो, इस बात को साबित कर देता है, कि अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी, पिछले दो साल से आम आदमी पार्टी के नेताओं और मंत्रियों का विछहंट, पिछले दो साल से चल रहा ये फरजी शराब घोटाले का इन्वेस्टिगेशन, सिर्फ और सिर्फ भारतिय जनता पार्टी का एक शद्यांत्र है, भारतिय जनता पार्टी, आम आदमी पार्टी का, दिल्ली सरकार का, दिल्ली के लोगों का काम रोकने के लिए साजिश रच रही है, और इसी लिए उन्होंने दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री को एक फरजी केस में बिना किसी सुबूत के जेल में डाल दिया। राउज आवन्यू कोट ने जब अर्विंद केजरिवाल जी को जमानत दी थी तो बहुत स्पष्ट तौर पर कहा और एक बार नहीं बार बार कहा कि इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट के पास अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ कोई सुबूत नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि इडी इस केस में एक बायस के साथ एक्ट कर रही है। ये कोट के शब्द हैं ये हमारे शब्द नहीं है। आज राउज आवन्यू कोट के उस फैसले पर सुप्रीम कोट ने भी मोहर लगा दी और अर्विंद केजरिवाल जी को एडी के मुकर्दमे में जमानत देती। लेकिन भारतिय जंता पाटी को ये पता था। उनको पता था कि राउज आवन्यू कोट से जमानत मिल गई है। उनको पता था कि सुप्रीम कोट से भी जमानत मिल जाएगी। इसलिए उन्होंने एक और शड्यंत्र रचा। और सुप्रीम कोट में जिस दिन अर्विंद केजरिवाल जी की जमानत का केस आना था, उससे पिछले दिन अपने एक और राजनेतिक हथ्यार CBI से अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफतार करवा लिया। क्यों किया गिरफतार CBI से? सिर्फ और सिर्फ इसलिए गिरफतार करवाया कि अगर ED के केस में जमानत मिल गई तो अर्विंद केजरिवाल जी बहार आकर दस गुना स्पीड से दिनली के लोगों का काम करने लग चाहेंगी। और भारतीय जन्ता पार्टी का शड़यंतर रुकता नहीं है, इसलिए CBI के केस में रेस्ट किया। मैं आज भारतीय जन्ता पार्टी को ये कहना चाहती है, कि इस देश के एक के बाद एक हर न्यायाले ने आपके शड़यंतर का परदा फाश किया। एक के बाद एक नियायाले ने कहा है कि अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ सुबूत नहीं है और आज एक के बाद एक हर नियायाले अर्विंद केजरिवाल जी को समानत दे रहा है मैं भार्तिय जंता पार्टी को ये कहना चाहूंगी कि अपना घमंड खतम करिए, अपना अंकार खतम करिए और बाकी पार्टियों के खिलाफ, लोगतंत्र के खिलाफ शड्यंत्र रक्षना बंद करिए सत्य परिशान हो सकता है, लेकिन पराजित नहीं हो सकता अर्विंद केजरीवाल की ये जमानत आज पूरे देश के सामने ये साफ कर देती है कि अर्विंद केजरीवाल सत्य के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहे